हालो दोस्तों मैं संजेती वारी आपका तिवरिश्ट्रेस गार्डन में हर्दीक स्वागत करता हूं आज मैं एक नया प्लांट ले करके आया हूं इसके उपर वीडियो हम बना रहे हैं आज यह देखिए यह प्लांट बड़े ध्यान से आप देखिए इसकी पतियों को भी आप अच्छी तरह से पहचान लेजिए सुगर का रम बान इलाज है यह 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 मदुमेह के रोगियों के लिए किसी अम्रित से कम नहीं है इसको गुर्मार बोलते हैं और इसका साइंटिफिक नेम जीमनामा सिलिवेस्टर है यह भारत दक्षिन अफरिका और अस्टेलिया के उश्र कतिवंधिये बनों में पाया जाता है प्राचीन काल से ही गुर्मार का उपयोग डियवेटिक यानि मदुमेह सर्पदंस यानि सापके काटने से और मलेरिया के उपचार के लिए किया जाता है यह सुगर के यानि डियवेटिज के रख आउस्टेशों को यह सोशित करता है इसलिए यह बहुत महत्रपून पौधा है इसके बारे में आज हम डिटेल से जानेंगे इस प्लांट को कैसे केर करना है आप भुरभुरी मिटी बनाएं यह बहुत कोमल पौधा है जब आप इसको नर्सरी से लाते हैं तो इस पौधे को आप छाय में रखिए नहीं तो इसके पौधे मुर्जाने लगते हैं इसको आप नर्सरी से ला करके अच्छी तरह से मिटी बना करके उसमें लगाईए और इसको semi-sade area में इसको आप रखिए semi-sade area में कम से कम एक हपता दस दिन रखिए उसके बाद में आप उसको जहां कम धूप आता है वहाँ पर आप इसको रखिए तो ये पौधा अच्छी तरह से सर्वाइव करता है तो इस पौधे के लिए अच्छी तरह से मिटी बनाएए पानी इसके जड़ों में ठाहरना नहीं चाहिए इसलिए मिटी बनाते समय इसमें कोकोपीट और रिवर सेंड का भी उप्यूग करिए और इस प्लांट को जैसे मैंने बताया आपको semi-sadeying इलाके में रखना है fertilizer देने से पहले इस तरह से आप पौधे की अच्छी तरह से गुडाई कर लीजिए और इसमें हम दो चीज डालेंगे यह देखिए यह हमारे पास है seaweed fertilizer granules form में और दूसरा हमारे पास यह है एक साल पूराना सड़ा हुआ गोबर का खाथ तो इसमें हम इनको देने जा रहे हैं कि गोबर का खाथ जो है चालो तरफ फैला दीजिए फिर इसके बाद में आप आठदस दाने ले लीजिए जाने की एक दो चुटकी करीब इतना मातरा एनफ है इसके जलों से दूर थोड़ा सा चालो तरफ इसको फैला दीजिए और मिटी के अंदर इसको मेक्स कर लेजिए फोड़ा सा मिटी ड्राई हो जाएगा तब हम इसको बाटरिंग करेंगे इस तरह से आप इस पोधे का देखवाल किया करिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये डाइवेटीस के लिए तो इसका रमभन इलाज होता है कोई भी डाइवेटीस वो टाइप 2 के मरीज हो उनका भी इलाज होता है और इससे सर्पदंस और मलेरिया में भी इलाज किया जाता है इसके बारे में अभी हम डिटेल से जानेंगे पस्चिम के बिग्यानिक भी इसके फाइदों के कारण इसके सूध में लगे हुए हैं ये उनके लिए भी एक बहुत ही अनोखा विशाय है और इसके उपर सूध कर रहे हैं कि इससे किस-किस तरह से इसका फाइदा लिया जाए ये हजारों वर्सों से आयरुवेद के अनुसार इसे हम चिकिसा में उपयोग कर रहे हैं इस पोधे को अब हम जानते हैं इसके कंप्लीट फाइदे के बारे में कि इससे कौन-कौन से फाइदे होते हैं गुर्मार का उपयोग डियापिटिस के अलामा अन्य बीमारियों के उपचार के लिए भी किया जाता है जैसे वजन कम करने के लिए और लिपीट कम करने में मदद करता है इसके अलामा ये एंटी-एनलजेटिक और एंटी-वारल गून भी होते हैं इसके अंदर गुर्मार जलन सुजन कम करता है और इस तरह है मुक्त कणो यानि फ्री रेडिकल्स के हानिकारक प्रभाओं से सरीर की रक्षा करने में मदद करता है इसका उपियोग अस्थमा आँखों की समस्याओं आस्टियोपेरोसिस, हाइपर कोलोस्ट्रोलिया, काडियोपेथी, कब्ज, माइक्रोवियल, संक्रमन, अपच, आदे के इलाज में किया जाता है गुर्मार डायबीटिस में बहुत ही लाब दायक है गुर्मार में कुछ एंटी एथरलोस्टिक गुन होते हैं, जिनसे यह धमनियों में वसा के जमाओं को रोकता है इसके अलमा गुर्मार रक्त संकरा के अस्तर को कम करने में मदद करता है गुर्मार का सेवन लिपीड की मात्रा को कम करने में मदद कर सकता है गुर्मार का सेवन टाइब 2 डाइबीटीज में बहुत लावकारी है, गुर्मार की पत्यों के ऐसे गूण होते हैं, जिससे मीठा खने की तलब कम हो जाती है, साथ ही इससे टाइब 2 डाइबीटीज से पीडित व्यक्तियों में hyperglycemia نियंत्रित होता है, इस तरह यह अगर उपचार के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अगर उपचार के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। जिसे स्ट्रोक, दिल का दोरा, हर्दे रोग, हर्दे गती रुकना, केड्नी का काम करना, बंद होना और अन्य गंभीर इस्तितियां पैदा हो सकती है। इन में से यदि कोई लक्षण दिखे तो इन पर ध्यान दे। गुडमार में जिमनेमेटिक नाम का एसिड होता है, जो हमारे सरीर में मौझूद एक प्रोटीन, एंजियोटेसीन की गतिविदियों को रोकने में मदद करता है, जिसे ब्लड प्रेसर कम करने में मदद करती है। गुडमार है PCOD में उप्योगी, Polycystic Ovarian Syndrome यानि PCOD महिलाओं की ओवरी अंडासाय से जुड़ी समस्या है, इसमें महिलाओं के जो हर्मोन असंतुलित हो जाते हैं, यह समस्या आमत और मोटापे की सिकार महिलाओं में पाई जाती है, उनमें से 30-40 प्रतिसत महिलाएं, गुल प्रतापा कम करने में मदद मिलती है, प्लासिस्टिक Ovarian Syndrome या PCOS से पीडित महिलाओं में बांचबंद की समस्या हो सकती है, तो PCOS को नियंतिरित करने के लिए उपियुक्त आहार और पूरक पदार्थों का सेवन करना फायदेमंद हो सकता है, गुर्मार लीवर को भी सुरक अच्छा के लिए टौनिक का काम करते हैं, तामिल नाडू के मदुरही में इस्तित सिरुमले पहाडियों में रहने वाला पलियार जन जाती है, पीलियां के इलाज के लिए गुर्मार की पतियों का उप्योग करते हैं, क्योंकि इसमें लिवर को ठीक करने वाले गुण होते गुर्मार तवचा को भी स्वस्त रखता है। गुर्मार कैप्सूल बेक्टिरियर ओधी गुर्ण होते हैं जिनका उपयोग तवचा विकारों और संक्रमों के इलाज के लिए किया जाता है। गुर्मार के अर्क से वस्वों और मनुष्यों में वजंग कम करने में मदद मिलती है। गुर्मार के इलाज में मदद मिलती है। गुर्मार अच्छे किस्म का मुत्रवर्धक भी है। इसे वजन कम करने में मदद मिलती है। अब भीवर्स हर चीज के तो फाइदे होते हैं लेकिन कुछ तोड़े बहुत नुकसान भी होते हैं जिनके बारे में जानना भी बहुत जरूरी है। गुर्मार बलड सुगर कम करने में बेहत प्रभावी है इसलिए अन्य बलड सुगर कम करने वाली दवाओं के साथ में इसका सेवन करना सुरक्षित है। इस तरह बलड सुगर का अस्तर जरूरत से ज़्यादा या नीचे जा सकता है। इसके आधिक सेवन से सेरदर्द, मतल और चक्कर आने जैसे दूस प्रभाव दिख सकते हैं। जिन है मिल्क वीट यानि जिन पौधों से दूदिया रस निकलता हो ऐसे पौधों से एलर्जी है तो उनको इससे लेने से बचना चाहिए। तो देखा वीवर्स ये गुर्मार के कितने चमतकारी फायदे हैं आपके और हमारे सहत के लिए तो मेरा यही सलाह रहेगा कि आप अपने गार्डन में अपने घरों में इसका एक दो पौधा अवस्चे रखिए और इसके पौधे के सेवन से आपके घर में कोई भी डाइबेटिस का मरीज हो तो उनको ये खाली पेट दो-तिन पत्ते चबाने के लि पिला करके आप उसको खाली पेट ले सकते हैं तो ये बहुत ही आपके लिए फाइदे मंद होगा तो इस तरह से आप अपने गार्डन में एक-दो पौधा अवस्चे रखिए ताकि आप इससे स्वस्तलाब उठा सके हैं तो वीवर्स यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार अपसर लाते रहते हैं तो आप मेरे चैनल से बने रहें फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टोपिक के उपर तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद बंदे मातरों